नमस्कार, capital TV Uttar Pradesh देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ सोनाली जोशी। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने एक बार फिर Uttar Pradesh को बड़ी सौगात दी है। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने Uttar Pradesh के गौतम बुद्ध नगर के जेवर में Noida International Airport का शिलान्यास किया। Uttar Pradesh इसी के साथ देश का अकेला ऐसा राज्य बन गया है जहां पांच इंटरनेशनल एयरपोर्ट हैं। UP में अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले इस एयरपोर्ट के शिलान्यास को सियासी तौर पर भी काफी अहम माना जा रहा है। इस रिपोर्ट में देखिए। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने Uttar Pradesh को एक और इंटरनेशनल एयरपोर्ट की सौगात दी है। प्रधानमंत्री नोएडा के जेवर में एशिया के सबसे बड़े एयरपोर्ट की दोपहर एक बजे आधारशिला रखी। इस एयरपोर्ट के शुरू हो जाने के बाद Uttar Pradesh पांच इंटरनेशनल एयरपोर्ट वाला देश का पहला राज्य बन गया है। 2012 से पहले प्रदेश में लखनऊ और वाराणसी दो ही इंटरनेशनल एयरपोर्ट थे। अयोध्या इंटरनेशनल एयरपोर्ट का काम भी तेजी से चल रहा है। उम्मीद है कि अगले साल की शुरुआत तक ये लोगों के लिए खोल दिया जाएगा। आज Jewar Airport की आधारशिला रख दी गई है। बताया जा रहा है कि 2024 में इस एयरपोर्ट की शुरुआत हो जाएगी। मौजूदा समय की बात करें तो सूबे में आठ एयरपोर्ट संचालित हो रहे हैं, जबकि तेरह एयरपोर्ट और सात एयर स्ट्रिप्स हैं। जिन एयरपोर्ट से कमर्शियल फ्लाइट उड़ान भर रही है उनमें लखनऊ, वाराणसी, कुशीनगर, गोरखपुर, आगरा, कानपुर, प्रयागराज और गाजियाबाद का हिंडन शामिल है। Jewar Airport की परियोजना का पहला चरण साल 2024 तक दस हजार से ज्यादा करोड़ रुपए से ज्यादा की लागत से पूरा किया जाना है। तेरह सौ हेक्टेयर से ज्यादा जमीन पर फैली ये परियोजना हर साल एक करोड़ यात्रियों को अपनी सेवा देगी। पीएमओ ने कहा कि पहले चरण के लिए भूमि अधिग्रहण से संबंधित और प्रभावित परिवारों के पुनर्वास का काम पूरा कर लिया गया है। नोएडा में बन रहा एयरपोर्ट दिल्ली एनसीआर क्षेत्र में दूसरा इंटरनेशनल एयरपोर्ट होगा और इससे इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट का दबाव कम होगा। रणनीतिक नजरिए से Noida International Airport का अलग महत्व होगा और इससे दिल्ली, नोएडा और गाजियाबाद के अलावा अलीगढ़, आगरा, फरीदाबाद और पड़ोसी क्षेत्र के लोगों की जरूरत पूरी होगी। PM Modi ने जेवर पहुंचकर कई बड़ी बातें बोली।
दशक पहले UP की भाजपा सरकार ने इस प्रोजेक्ट का सपना देखा था, लेकिन बाद में ये एयरपोर्ट अनेक सालों तक दिल्ली और लखनऊ में पहले जो सरकारें रही उनकी खींचतान में उलझ रहा, उलझा रहा। UP में पहले जो सरकार थी उसने तो बाकायदा चिट्ठी लिखकर तब की केंद्र सरकार को कह दिया था, इस एयरपोर्ट के प्रोजेक्ट को बंद कर दिया जाए। अब डबल इंजन की सरकार के प्रयासों से आज हम उसी एयरपोर्ट के Bhoomi Pujan के साक्षी बन रहे हैं। साथियों, आजादी के सात दशक बाद पहली बार Uttar Pradesh को वो मिलना शुरू हुआ है जिसका वो हमेशा से हकदार रहा है।
उन्होंने कहा कि आजादी के सात दशक बाद पहली बार Uttar Pradesh को वो मिलना शुरू हुआ है जिसका वो हमेशा से हकदार रहा है। डबल इंजन की सरकार के प्रयासों से आज Uttar Pradesh देश के सबसे बड़े कनेक्टेड क्षेत्र में परिवर्तित हो रहा है। उन्होंने कहा कि हवाई अड्डे के निर्माण के दौरान रोजगार के हजारों अवसर बनते हैं।
जी हां, तो UP चुनाव से पहले बीजेपी एक के बाद एक UP को बड़ी सौगात दे रही है और इसी कड़ी में प्रधानमंत्री Narendra Modi एक बार फिर UP को बड़ी सौगात दी है। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने गुरुवार दोपहर एक बजे Uttar Pradesh के गौतम बुद्ध नगर के जेवर में Noida International Airport का शिलान्यास किया। Uttar Pradesh इसी के साथ देश का अकेला ऐसा राज्य बन गया है जहां पांच इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। इस रिपोर्ट में मेरे साथ इतना ही। बने रहिए capital TV Uttar Pradesh के साथ। नमस्कार।